हाय गाइस, आप कैसे हैं? आज के वीडियो में देखने वाले हैं जो भी छात्र Bsc 2nd year में है तो फिजिक्स का फर्स्ट पेपर लेके आए, जिसमें हम आपको 2021 के Improvement Exam या फिर आप कह सकते हैं बैक पेपर, इन दोनों के लिए हमने मोस्ट Important Question दिए हैं। आप किसी भी यूनिवर्सिटी से हैं तो आपसे वादा करता हूं यहाँ से बाहर कुछ नहीं जाने वाला है। और ज-, जिसका तीनों एक साथ आ रहे हैं, तीनों पेपर एक साथ आ रहे हैं, इंप्रूवमेंट डाल रखा है, तीनों एक साथ आ रहे हैं, तो उनके लिए मैं अलग से वीडियो बना दूंगा, उनके लिए अलग से बना दूंगा, तीनों पेपर के लिए अलग से बनाऊंगा मेरे दोस्त। जिसके तीनों जिसके अलग अलग आ रहे हैं वो इस वीडियो को जरूर देख ले और चैनल को सब्सक्राइब कर ले, दोस्तों को शेयर करें। मैं आपसे वादा करता हूँ आपको फेल नहीं होने दूंगा, यहाँ से कोई भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाने वाला है। और जिसके भी Mcq क्वेश्चन आ रहा है, मतलब कि बहुविकल्पी क्वेश्चन आ रहा है, वो पीडीएफ को डाउनलोड कर ले। पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जाओ और डाउनलोड कर लो, यहाँ से बाहर कुछ नहीं जाने वाला, ठीक है। पीडीएफ को जरूर डाउनलोड कर लेना, जिसके बहुविकल्पी क्वेश्चन जिसके भी एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। फिर मत कहना मैं फेल हो गया। मैं तुमसे बार बार यही कहता हूँ कि वो चीज़ दे, जब जो मैं दे रहा हूँ आपको इंपॉर्टेंट चीज़ दे रहा हूँ तो उसको ध्यान दो यार। और हाँ, मैं हर बार वीडियो में यही बोलता हूँ कि आपको कॉपी को छोड़ के नहीं आना है, कुछ भी हो जाए पूरा भर के आना है, कुछ भी हो जाए, इधर से उधर दुनिया हो जाए, लेकिन आपको कॉपी छोड़ भर के आनी है, ठीक है। तुम्हें याद हो या ना हो, लेकिन कॉपी भर के आनी होनी चाहिए, ठीक है। तो देखो पहला होता है, इस क्वेश्चन पर टिक लगा लो, मोस्ट इंपोर्टेंट है, स्तर व्यतिकरण क्या होता है। तो जब व्यतिकरण हम पढ़ेंगे ना, व्यतिकरण होता क्या है, उनके प्रकार क्या है, तो वहीं आपको स्तर व्यतिकरण देखने को मिलेगा, मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है। फैब्री-पेरो जो व्यतिकरण मापी होती है उसके बारे में आप याद करेंगे। फ्रंजों का बनना क्या होता है ये आप याद करेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। माइकलसन व्यतिकरण मापी और उनकी कार्यविधि के बारे में याद करेंगे, नीचे जाएंगे। और जो जो बता रहा हूँ अपने टिक लगाते रहो, क्योंकि टाइम आपको नहीं मिलेगा, एग्जाम बहुत करीब है मेरे दोस्त, तैयारी कर लो अच्छे से, ठीक है। प्रकाश के व्यतिकरण के प्रतिबिंब के बारे में आप देख के जाएंगे, ओके। जब मैं बोल रहा हूँ उसको देखिए। अध्यारोपण का सिद्धांत क्या होता है इसको पढ़ के जाएंगे आप, अच्छी तरीके से याद करो, मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद में आता है, देखो आप जानते हैं कि जोन प्लेट क्या होता है, उसके सिद्धांत के बारे में याद करके जाएंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। द्विअपवर्तन क्या होता है, रिफ्लेक्शन से बोलते हैं, डबल रिफ्लेक्शन, उसको देख के जाएंगे, ठीक है। और ऑप्टिकल इसको देख के जाएंगे, जिसे कहते हैं ध्रुवण घूर्णन क्या होता है, इसको याद करके जाएंगे। उसके बाद में क्या आ जाता है, फ्रंजों का बनना मैंने ऊपर बता रखा है तो यहाँ पढ़ने की जरूरत नहीं है, देखो यहाँ बता रखा है मैंने, ये देखो क्वेश्चन, देखो फ्रंजों का बनना मैंने यहाँ बता रखा है तो नीचे पढ़ने की जरूरत है ही नहीं। उसके बाद में सूक्ष्मदर्शी, देखिए दूरदर्शी की विभेदन क्षमता आपको बतानी है और प्रिज्म के विभेदन क्षमता आपको याद करनी है, मोस्ट इंपोर्टेंट है ये, ठीक है, इसको आप याद करके जाएंगे। और ये देखिए ग्रेटिंग के बारे में मोस्ट इंपोर्टेंट है, परागम जो ग्रेटिंग होता है उसका सिद्धांत मोस्ट इंपोर्टेंट, पढ़ के जाओ। Ruby laser is most important, laser क्या है, रूबी लेजर क्या है, ये बहुत ज्यादा पूछा जाता है, ये आपसे बाहर नहीं जाएगा। देखो मैंने बताया था ग्रेटिंग के बारे में, ग्रेटिंग स्पेक्ट्रम क्या होता है, प्रिज्म स्पेक्ट्रम, ये ऊपर जब मैंने आपको ग्रेटिंग के बारे में बताया वहां पढ़ लोगे इस क्वेश्चन को और बना बना के लिखाओगे यदि आ गया तो ग्रेटिंग के बारे में, ठीक है। छोड़ के नहीं आना है, मेरा मतलब ये है छोड़ के नहीं आना है, कुछ भी हो जाए, समझ रहे हो।
चाहे वो चली जाए या फिर वो चला जाए, लेकिन छोड़ के नहीं आना है, ठीक है। आइंस्टीन गुणांकों का संबंध क्या होता है, ठीक है। और अभी थोड़े दिन के लिए पेपर आ गया है, उसको भूल जाओ, जो भी तुम्हारी है मित्री और मित्र है, ठीक है, बात करो, कोई दिक्कत नहीं है, कम करो, कम कर दो उसको, ठीक है, थोड़ा सा, और अच्छे से पढ़ाई करो, ठीक है। और मित्र मित्री पे ज़्यादा ध्यान मत दो, वरना गड़बड़ हो जाएगी। अब आगे से तो हो चुकी है, पीछे तो हो चुकी है, आगे ना होनी चाहिए, ठीक है बेटा। मैं देखो साफ बता रहा हूँ, बहुत ये बहुत ज़्यादा इफेक्ट पहुँचाता है हमारी उसको पढ़ाई के लिए, क्योंकि वो उसने कुछ कह दिया, पता नहीं क्यों खाती होगी पीती होगी, उसके बारे में सोचते रहते हैं हम लोग, तो ऐसा नहीं करना है, ठीक है। क्या करती होगी, कहाँ जाती होगी, देख लेते, बात कर लेते, तो मन को थोड़ा सा कंट्रोल रखो और बेहतर पढ़ाई करो। अब मैंने यहाँ तक आपको ये ये देख लेना, ठीक है। देखिए ध्रुवीकरण और वितरण के बीच में संबंध क्या होता है, इसको आप पढ़ लेंगे एक बार। लेजर देखिए ऊपर मैंने आपको बता रखा जोन, एक जोन प्लेट के बारे में बताया था, लेकिन देखिए यहाँ क्या जोन पेरीमेंट किसे कहते हैं, इसको पढ़ लेना, पढ़ लेना एक बार, क्या दिक्कत है, पढ़ने में कुछ नहीं जा रहा मेरे दोस्त, एक बार पढ़ लोगे तो आप बना बना के लिखाओगे, ठीक है। लेजर पुंज का मुख्य लक्षण क्या होता है, जब आप मैंने लेजर पुंज ऊपर बताया था, वहाँ लक्षण याद करने की जरूरत, वहीं आप सब कुछ लक्षण वगैरह सब कुछ वहीं देख लोगे। लेजर पुंज ऊपर बताया था, उनका यूज कहाँ किया जाता है, इसको याद रख लेना। और देखिए निकोल प्रिज्म क्या होता है, इसको पढ़ लेना है, ठीक है। बस इतना पढ़ के चले जाना, यहाँ से बाहर कुछ नहीं जाने वाला मेरे दोस्त, यहाँ से बाहर कुछ नहीं। एक बार ये और जो देखना है, प्रकाशिक यंत्र की वेदन क्षमता, ये वाला मोस्ट इंपोर्टेंट रहेगा, ठीक है। बस इतना पढ़ लेना है, बाकी ये सब कुछ छोड़ देना है, बस यहाँ से बाहर कुछ नहीं जाने वाला। और आप देख लेना, तब पेपर दे के आओगे, पेपर देते होगे तो आप कहोगे पिचासी परसेंट पूरा फंसा यहाँ से, सच्ची कुछ भी बाहर नहीं आया, तो गजब तरीके से करेंगे हम, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों, यार शेयर कर दो वीडियो को, फेसबुक पे फेंक दो। Thank you.